तो इस वीडियो हम देखने वाले है data types ठीक है data types दो तरह के होते है value references references टाइप के होते है जहां पर जो किसको point कर रहे होते है जो store कर रहे होते है address को किसी चीज के address को जिस जवाब के हमारा data पढ़ा होता है ठीक है इसके बारे में हम आगे चलके अच्छे से बात करेंगे ठीक है इस वीडियो में हमारा focus main focus है value types के बारे में ठीक है यह एक bits 32, 16, 8 ठीक है और आगे चलके हम और तरह के data types देखेंगे fixed बगएरा जो होते है ठीक है अभी क्या basically हम mainly इनको यूज करते है तो सबको देखने की जरूत है नहीं तो mainly इनको समझेंगे ठीक है उसके बाद फिर हम क्या देखने है अगली वीडियो से हम देखने है function बगएरा प्रेट करता हूँ चलिए अब यह करता हूं तो क्या बूलेंट टैप का बनाते है और इसको पबिक कर देता हूं इस समय पबिक करने का मैं आप अच्छा इसे बाद में करने बाद है ठीक है इस वीडियो में सिर्फ पब्लिक का मतलब यह समझे लीज़िए आप इससे क्या होगा हम गैट कर सकते हैं इस बुलियन की वैल्यू का नाम रखने हैं इसकी वैल्यू का नाम रखने हैं इसकी वैल्यू का नाम रखने हैं यह क्या करता है यह क्या करता है गैटर फंक्शन दे देता है हमको अपने बना के इसका गैटर फंक्शन देने की वज़े से हम यहां प टैम्प ठीक है मेरी मर्जी कुछ में नाम दे सकता हूं इसमें मैं डाल देता हूं true तो डाल देता हूं चलिए और इसमें हाह this small होता है small होता है ठीक है इसमें true और false सब कुछ small होता है चलिए डूसरा हम देखते हैं अभी unsign int unsign int public करेंगे इसे ठीक है और इसका नाम देते हैं 10 इसमें value देते हैं कुछ भी value देती ठीक है तो यह क्या होता है unsign int चो लिया जी हमने हमरे पास int है तो int ही use करो unsign int क्यों ही बता रहे हैं हापे especially ठीक है बागी जिगह हमने पड़ाया तो बागी जिगह ऐसे कोई unsign int तो बताता नहीं है यहां इसलिए जरूरोत है क्योंकि हम क्या काम कर रहे होते हैं हम land का कर रहे होते हैं ethers के ठीक है gas का ठीक है यहां पैसो का land in हो रहा होता है ठीक है तो जाद तर हम positive में static variable कुछ होते है static variable क्या होते है जो कि हमारे blockchain पे store होते है storage लगती है इनकी storage करती है cost storage free में नहीं मिलती है ऐसे तो भाई कोई कितना data store कर लेगा कोई कितना बड़ा program ना लेगा तो storage क्या होते है cost करती है इसलिए हम क्या करते है cost को बचाने के लिए उतनी ही चीज़ों का use करते है ठीक है जितनी हमें जरूर है जो हमारे लिए require है ठीक है ऐसे नहीं की एक loop है loop को 100 बार चला दो अगर वो loop 5 बार में रिजल्ट दे रहा है तो हम चाहेंगे अच्छे सच्छ अप्टिमाइज कर सके है और इसलिए जो solidarity developer का का काम होता है optimization का जादा होता है ठीक है पैसा बहुत कमाते हैं यह लेकिन इनका क्या काम होता है optimization का अभी community की बड़ी नहीं है लेकिन जो भी इनका काम होता है अप्टिमाइज करने का होता है स्मार्ट पॉंटे जा सदा अप्टिमाइज करा जाए कम से कम स्पेस लिया जाए कम से कम स्टोरेज ली जाए ठीक है कम से कम स्टोरेज ले blockchain पर चलिए आगे बढ़ते है यार और unsign की value कहां से कहां होती है इसके range बताएता हूं मैं इसके range होती है 0 से 2 raise to power 256 तक 256 मैनस 1 यह इसकी range होती है अगर मैंने लिखा है unsign एक सेकंड अगर मैंने लिखा है आजा भाई int unsign int 8 या unsign int unsign int 16 ठीक है इसका मतलब क्या होगा इतनी bit इस्टोर होंगी इतनी bit ठीक है इसका मतलब bit होता है 8 16 32 ठीक है उसकी range क्या होती जाएगी बस यह power change कर देना कर देते हैं चलो इसका ठीक है अंसाइन इंट की जगा इंट आ जाएगा वैल्यू की जगा कोई और लिख दो तो भी कोई दिक्कत नहीं हो रही थी इसकी वैल्यू कहां से कहां तक होती है इसकी वैल्यू होती है जैसे 2 raise to power यहां by deferred जैसे यहां के लिखाता है मैंने यू इंट लिखाता मैंने तो जब मैंने यू इंट लिखता हूं तो यह by deferred क्या मतलब होता है इसका अंसाइन इंट 256 ठीक है ऐसा ही जब मैं सिंपल इंट लिखता हूं इसका मतलब होता है अंसाइन इंट 256 मतलब इंट 256 जैसे अंसाइड का 256 मतलब था ऐसी इंट अकर अक्य लिखेंगा तो उसका मतलब है अनसाइड 256 ठीक है यह मतलब होता है इसका हम स्पैसिफाई करते हैं कि हमें कितनी बड़ी वैल्यू चाहिए कि छोटी च्छोटा बनाएंगे इससे कहा कि हमारी जो स्टोरेज पे ज स्टोरेज के ऐसे जो कॉस्ट आएगी वह कम आईगी क्यों कि कम स्टोरेज लेंगे ठीक है तो हम उतना ही यूज करते हैं चीजों को जितनी हमें जरूआत है क्योंकि याद जेव से पैसा जा रहा है ठीक है चलिए तो इसकी वैल्यू बताने वाला था मैं आपको इसकी वै ढाइगेटिव में 2 रिस टूपावर 255 से लेकि positive तू रिस टूपावर 255 माइनस वन ऐसे ही जब इंट 8 होगा 16 होगा तो इसमें कैया यह power चेंज कर देना यहां आ जागा 7 जब 8 की बारी होगे यहां भी आ जागा 7 16 की बारी होगे यहां जाग 15 यहां भी आ जागा 15 एड्रस इसको पब्लिक बनाते हैं और इसमें कोई हमें एड्रस करते हैं हमारी मरजी का ADDR करते हैं ठीक है और इसमें क्या होता है चलो ठीक है अभी इसको ने इनिशलाइज नहीं करते हैं ठीक है यह क्या करता है यह ना 20 बिट्स 20 bits लेता है ठीक है किस form में store करता है hexadecimal में address इसको कौन से address इसको अभी दिखा देता हम चलो इस चीज को भी दिखा देता हम accounts के address जो की है ये याद है न ये address था ये address था इनको store करता है कौन address नाम का ठीक है चलिए जब value type है address address तो आएगा हमारा वहाँ पर store होगा हमारा address ठीक है उस चीज करें निस होगा अगला देखते हैं अभी कैस में कोई value डाली मैं चाहूं तो यहाँ से देखो ये value copy करी ये value copy कर दी और हमें क्या करूंगा control D कर दिया मैंने तो ये value किसमें store होगी अभी तक किसी लाइन में कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है पहले देख लेते हैं क्या हमने अगर किसी लाइन में कुछ ये problem होती तो पहले बता देता ठीक है यानि सब को सभी चल रहा है इसको side कर देता हूं और एक और होता है bits 32 ठीक है इसके उपर है मैं सैसे की वीडियो बना दूँगा समझाने के लिए अभी simple समझ के देखो किना जब हम string string का use कर रहे होते हैं तो हमें कुछ problem आती है कुछ दिक्कते आती है हमें bytes का use करना ज़दा prefer करते है bytes का simply bytes store करता है और कुछ भी नहीं बस इतना काम है इसका यह क्या करेगा 32 bytes store करेगा समझ गए तो इसको लिख देते हैं इसको किस तरह बनाते हैं इसके फोकस का नहीं जाए जरूत नहीं है इसके लिए मैं like separately video बनाऊँगा उसमें समझाँगा ठीक है अभी तक अभी जो आ गयाने वाले काम है उसमें मैं इसका use कम से कमी करूँगा थाकि तो मैं ऐसे लगे नहीं यार समझाना पट रहा है मतलब बिना समझे काम कर रहा हूँ जैसी मैं रख लगेगा कि हां में समझाने का time आ गया है हम से को समझा देगे अल्रेडी स्टक्चर है सब कुछ ठीक है तो चिंता करने के ज़रूत है नहीं पॉब्लिक और इसमें बेक कुछ देखता हूँ भी ठीक है इसका ना ठीक है इसमें यार कोई value डाल दो ऐसी यह भी hexadecimal ही लेती है ठीक है ठीक है तो ठीक है इसमें अब इसकी value कहां से भूड के लाओं में सिंपल सर्च कर लेना गूगल पर तो कोई ना कोई value आ जाएगी यहां पर इस्टो कर देना अगर मैं इस पर कोई value store नहीं करता हूँ तो यह भी देख लीजे क्या होता है इसमें कोई value store तो करी नहीं है ठीक है इसमें value store करी है तो एक और concept होता है एक चीज का मैं बता हूँ आगे मैं करता हूँ परते से deploy कर देता हूँ चलिए इंसार करते हैं deploy करने का तो deploy हो गया है यह क्या है मेरा पहले वाला था ठीक है फिस्टा खिए राटा था है जो पॉंट्रेक्ट था इसको हटा देता हो मैं सब्सक्राट था हाँ इसको हटा देते हैं एक करेक्ड़र की रहा यह रहा हो एकां यहां का मैं। दिखावी सकता हूं आपको अब कि यहां क्या यार एड्रस बीठी नी यहां बीठी लिखना चला था बीठी लिए अगर इसे कोई बात नहीं थीक है इसको क्लिक किया तो इसमें क्या वैली थी मैं ट्रू फो खरी ठीक है यह किसकी वज़े से आ रहा है यह जो बटन्स आ रहे यह पब्लिक लिखने की वैसे आ रहे है अरी बास अंगे लिखने लिखना न तो यह बटन्स आएंगे ही नहीं ठीक है दुबार से कंपाइल हो गया ग्रीन टिक आ गया ठीक है ऑटो कंपाइल कर रहा है मैं दुबार कर देता हूं इसको हटाता हूं क्योंकि पिश्चौरा पड़ता है अपने यूज के लिए और और वी कारण होते पब्लिक करने के लिए वो जब पब्लिक और हम प्रहएंगे तब समझा दूँग ठीक है अड्रस करते हैं एक सेकंड एड़र से मेंने कॉंसे value लिस्टो करी है जी value लिस्टो करी थी, क्या यही है, जी हाँ यही है बीठरी पर देखिए यह क्यों आया, क्यों की ना हमारे पास null का concept नहीं होता है null या नन का concept नहीं होता है हमारा sorivity में ठीक है, भाई, जो जगा होती है इस पर देखिए तो इस चीट पर बाद में आंगे, ठीक है अभी क्या आगए है इसके इसके अंतर, default value आगए है आगे बढ़े हैंगे आगे देखेंगे, हम temp में क्या आया, जो temp में store कराया था मैंने, temp 2 में क्या जो इसमें store कराया था, अब समझ रहे हैं तो में ते ने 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 टेकले पापई